सुप्रभात प्यारे बच्चों, हिंदी की क्लास में आप सभी का फिर से स्वागत है। बच्चों, आज हम कुछ नए शब्द पढ़ेंगे। चार वर्ण के योग से बनने वाले शब्द। तो इससे पहले हमने दो वर्णों वाले शब्द, तीन वर्ण वाले शब्द पढ़े थे। आज हम चार वर्णों के योग से बनने वाले कुछ शब्द पढ़ेंगे। तो पहले आप अपने हिंदी किताब को देखो। देखो बच्चों, इधर लिखा है, चित्र देखो और वर्ण मिलाकर शब्द पढ़ो। तो यहाँ पर कुछ वर्ण मिलाकर हम कुछ शब्द पढ़ेंगे। तो इधर पहले कौन सा चित्र है? एक बरगद का चित्र है। बरगद मतलब बरगछ। तो कैसे होगा? ब, र, ग, द, बरगद। फिर उसके बाद लिखा है ट, म ट, म, टमटम। टमटम अर्थ घोड़ा गाड़ी। फिर उसके बाद लिखा है ब, र, त, न, बर्तन। बर्तन अर्थ बासन। फिर उसके बाद लिखा है ख, ट, म, ल, खटमल। खटमल अर्थ छाड़ पोक। फिर उसके बाद लिखा है प, र, व, ल, परवल। परवल अर्थ पोटल। फिर उसके बाद लिखा है क, स, र, त, कसरत। कसरत अर्थ व्यायाम। फिर उसके बाद लिखा है अ, च, क, न, अचकन। अचकन अर्थ लंबा ढीला पोशाक। फिर उसके बाद लिखा है द, म, क, ळ, दमकल। दमकल अर्थ ଦମକଳ, ଯିଏକି ନିଆଁ ଲିଭାଇବାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରେ। फिर उसके बाद लिखा है अ, द, र, क, अदरक। अदरक अर्थ अदा। तो बच्चों, कैसे वर्णों को जोड़कर पढ़ते हैं हमने जान लिया। अभी चलो कुछ और शब्द हैं उनको भी पढ़ते हैं। पहले इधर लिखा है नटखट, लथपथ, गर्दन, चटकल, उपबन, सरगम, मखमल, थरथर, अदरक, पतझड़, कचकच, अनबन, जगमग, थर्मस, झटपट, पचपन, पनघट, पलटन।
हलचल, फटकन, खटमल, डगमग, अटकल, बख्तर, बचपन, धड़कन, खड़बड़, भगदड़। तो बच्चों, ये सब चार वर्ण वाले शब्द थे जिन्हें हम पढ़ पाए। अभी चलो कुछ शब्दों के अर्थ हम जानते हैं। तो इधर लिखा है बरगद बरगद अर्थ बरगछ। फिर उसके बाद लिखा है टमटम टमटम अर्थ घोड़ा गाड़ी। फिर उसके बाद लिखा है बर्तन बर्तन अर्थ बासन। फिर उसके बाद लिखा है खटमल खटमल अर्थ छारपोक। फिर उसके बाद लिखा है परबल परबल अर्थ पोटल। फिर उसके बाद लिखा है कसरत कसरत अर्थ व्यायाम। फिर उसके बाद लिखा है अदरक अदरक अर्थ अदा। फिर उसके बाद लिखा है नटखट नटखट अर्थ दुष्ट। भी हमने कुछ शब्दों के अर्थ जान लिए। अभी चलो तुम्हारे किताब में कुछ प्रश्न है, उनके उत्तर हम अभ्यास करते हैं। पहले इधर लिखा है एक नंबर पर, नीचे दिए हुए चित्रों को पहचानो और कोष्टक में उनका नाम लिखो। तो यहाँ पर कुछ चित्र हैं, उनके नाम हमें इन कोष्टक में लिखना है। तो इधर पहला चित्र कौन सा है? अचकन। तो हम इधर लिखेंगे अचकन। फिर इधर दूसरा चित्र कौन सा है? शरबत। तो हम इधर शरबत लिखेंगे। फिर इधर कौन सा चित्र है? अदरक। तो इधर हम अदरक लिखेंगे। फिर इधर परवल का चित्र है तो हम इधर लिखेंगे परवल। तो बच्चों, इस प्रकार एक नंबर होगा। अभी दो नंबर देखेंगे। दो नंबर पर लिखा है, बाईं ओर दिए गए शब्दों को पढ़ो और सामने लिखे गए शब्दों में से सही शब्द छांट कर रेखांकित करो। तो इधर एक उदाहरण दिया गया है, अदरक। तो इधर कहाँ पर अदरक लिखा है? यहाँ पर। तो हाँ इसके नीचे रेखांकित किया गया है। उसी प्रकार हमें ये सब भी करना है। तो इधर लिखा है पलटन। तो इधर पलटन कहाँ पर लिखा है? यहाँ पर लिखा है पलटन। तो हम इसके नीचे रेखांकित करेंगे। फिर इधर लिखा है बरगद। तो इधर कहाँ पर बरगद लिखा है ढूंढो। इधर लिखा है बरगद। तो हमें इसके नीचे रेखा खींचनी है। फिर देखो इधर क्या लिखा है? गर्दन। तो इधर कहाँ पर गर्दन लिखा है? यहाँ पर गर्दन लिखा है। तो हमें इसके नीचे रेखा खींचनी है।
फिर इधर लिखा है खटमल। तो इधर खटमल कहाँ पर लिखा है ढूंढ लो। इधर खटमल लिखा है तो हमें खटमल के नीचे रेखा खींचनी है। तो इस प्रकार दो नंबर होगा। अभी तीन नंबर देखेंगे। तीन नंबर पर लिखा है, दिए गए वर्ण गुच्छों से एक एक वर्ण लेकर शब्द पूरे करो। तो यहाँ पर कुछ वर्ण दिए गए हैं, हमें उन वर्णों में से यहाँ पर कुछ वर्ण लगाकर शब्द पूरा करना है। तो एक उदाहरण दिया गया है, त, र, क, स। तो इस खाली स्थान में क लिखा गया है। इसी प्रकार खाली स्थान में हमें एक वर्ण लेकर शब्द बनाने हैं। तो इधर पहले लिखा है खाली स्थान, फिर ट, प, ट। तो हम इधर क्या लिखेंगे? झ लिखेंगे, तो हो जाएगा झटपट। फिर इधर देखो, इधर लिखा है द, म, क, ल लिखेंगे तो हो जाएगा दमकल। फिर इधर लिखा है ग, फिर खाली स्थान है द, न। तो इस खाली स्थान में हम र लिखेंगे तो हो जाएगा गर्दन। फिर इधर लिखा है व, फिर खाली स्थान, फिर प, न। हम इस खाली स्थान में लिखेंगे च, तो हो जाएगा बचपन। फिर इधर खाली स्थान है, फिर ट, फिर म, ल। तो इस खाली स्थान में हम लिखेंगे ख, तो हो जाएगा खटमल। फिर देखो इधर लिखा है अ, च, क, फिर खाली स्थान है। इस खाली स्थान में हम न लिखेंगे तो हो जाएगा अचकन। फिर इधर देखो, इधर खाली स्थान है, फिर ड, क, न, इस खाली स्थान में हम ध लिखेंगे तो हो जाएगा धड़कन। तो बच्चों इस प्रकार तीन नंबर होगा। अभी देखो तुम्हारी किताब में कुछ छोटे-छोटे वाक्य हैं, चलो उनको पढ़ते हैं। तो इधर लिखा है आओ पढ़ो, तो चलो अभी हम पढ़ेंगे। तो इधर लिखा है घर चल, जय डर मत, बस पर चढ़, उस बस पर मत चढ़, इस बस पर चढ़, इस बस पर चढ़कर घर चल। फिर इधर लिखा है कमल, कमल अब जग, जग कर इधर आ, उधर उधम मत कर, अगर मगर मत कर, आकर खबर पढ़, आलस मत कर। फिर इधर लिखा है अख्तर पढ़, अख्तर नटखट मत कर, बरगद पर मत चढ़, टमटम पर चढ़, गर्दन ऊपर रख, क ख ग घ पढ़।
अख्तर झटपट पढ़। तो बच्चों, ये जो छोटे छोटे वाक्य हैं, आप सब पढ़ने का अभ्यास करना, ठीक है? अभी तुम्हारे किताब में देखो, गिनती लिखे हुए हैं। तो एक से दस तक कैसे गिनती करते हैं, हम सीखेंगे। इधर लिखा है पहले एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच, फिर छः, फिर सात, फिर आठ, फिर नौ, फिर दस। इस प्रकार एक से दस तक गिना जाता है। तो आप सब गिनने का अभ्यास करना और एक से दस तक कैसे लिखा जाता है लिखने का भी अभ्यास करना। बच्चों, आज हमने जो सब पढ़ा, आप सब उन्हें पढ़ने का अभ्यास करना और याद रखना। आज के लिए इतना ही। हम जल्द ही मिलेंगे। धन्यवाद।